अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो कर लीजे लाइक कर दीजेये , कॉमेंट कर दीजेये शेयर कर दीजेये तो ये हमारी tarot mini lessons की series है मैंने पहले भी अगर आप मेरी playlist में जाके देखेंगे mini lessons पे बहुत सारे lessons बनाई हैं, spreads बनाए हुए हैं लेकिन अब मैं बहुत detail में tarot spreads के जो सिखाते हैं हम लोग course में उसके मैं आपको overviews videos बना रही हूँ तो इन videos बनाने का कई purpose है जिन लोगोंने tarot सीखा हुआ है, लेकिन spreads में वो लोग उतने expressive नहीं है या उनको नहीं समझ में आता कि हम किसना के spreads बनाएं वो लोग सीख सकते हैं, जिन उनने मेरे से tarot सीखा है मेरे students के काम आ सकते हैं, जब मैं उनको video share करती हूँ और उसके अलावा, मैं जल्दी members के लिए, हम लोगों का जो एक golden membership है जो 7,999 का YouTube पे है, मन्थली का उनके लिए मैं कुछ ऐसे videos लाने वाली हैं, जो सिफ members के लिए होंगे लेकिन members जो जुदने शुरू होंगे, तब हम videos बनाने शुरू होंगे अब भी तो फिलहाल ये videos हैं, अगर आप तैरो कोर्सिस करना चाहते हैं, वीडियो कोर्सिस अवलेबल हैं, जहां पर one to one class होती है आप जैसे कि face to face पैट के सीख सकते हैं, वैसे या वीडियो क्लासिस पे सीख सकते हैं पहत तरह के कोर्सिस हैं, जो कि 30,000 से शुरू हो जाते हैं और लाखों तक भी जाते हैं depending कि आप उन्समें पूरा package क्या ले रहे हैं, निम्रोलाजी सीख रहे हैं, किस तरह के कोर्सिस सीख रहे हैं, उसके basis पे हैं हम कोर्सिस के content and authenticity पे focus करते हैं, ना कि prices पे, तो अगर आप उन्में से हैं, जिनको best सीखना है और education को आप investment मानते हैं, तो आप मेरे कोर्सिस जॉइन कर सकते हैं तो चलिए, आज जिस spread की हम बात करेंगे, यह है protection spread there is many times, जब हमको लगता है कि यार हम protected हैं, कहीं किसी की negative energy तो नहीं effect कर रही है यह हमारे aura में negative vibes तो नहीं है, तो उसके लिए यह tarot spread बहुत काम आता है यहाँ पे again हमने 7 cards लिये हैं, इसका layout कुछ इस तरह से है, 1st card यहाँ पे रहेगा फिर दें left पे second and third पे right, left पे fourth and fifth right पे and sixth left पे and seventh right पे तो इसका layout कैसे रहेगा कि जो first card है, इस card से हम read out करेंगे कि क्या मैं दूसरों की energy के influence के लिए open हूँ, फिर किस तरह की energies मेरे around surround करती है क्या ऐसे कोई energy है जिसके, जिससे मुझे aware होना चाहिए कौन मुझे aid करता है याने की help करता है, किस protection पे मैं count on कर सकती हूँ, belief कर सकती हूँ हताब यह sample reading है, ठीक है, क्या मुझे ground करने की जरूत है और मुझे क्या करना चाहिए जिससे मैं अपने आपको protect कर सकूँ तो इस तरह से हम यह layout करते हैं, अब क्योंकि मैं layout आपको समझा रही हूँ तो एक sample reading भी करके दिखा देती हूँ ताकि overview आपको मिल जाए इसका basically यह हमें है कि symbolize करना है कि often हमारी जो energy है, वो जब कई energies की contact में आती है तो किस तरह की energies हमारे around, surround करते हैं, में किन से protection की जरूत है, यह हम करते हैं तो चलिए पहला card देखते हैं, am I open to the influence of others? ठीके तो यह card, जैसे अगर किसी की reading में यह card आता है, because it's a sample reading, it may resonate, it may not resonate तो लेकिन समझाने के लिए मैं बता रही हूँ कि जिसे यहाँ पर यह justice का card आया है तो यहाँ पर यह चीज़ दिखा रहा है कि आप balance रहते हैं, कभी-कभी आप open हो जाते हैं लेकिन अगर आप कभी गल्दी से open हो भी जाए दूसरे की energies के लिए, तो आप balance करना अपने आपको सीख जाते हैं तो yes, you might be open to the influence of others, but not as much मतलब you can realize it on the time and you can able to heal it on the time आप open हो भी जाते हैं, बहुत सारे लोग हैं, जो आपके पास advice के लिए आते हैं, आपके contact में आते हैं, आपके friends हो सकते हैं, जो आपसे अपनी personal problems गेरे share करते हैं तो आप अपने आपको vulnerable बना देते हैं, लेकिन आपको यह realization रहता है, आप identify भी कर लेते हैं अब यहाँ पे किस तरह की energy मेरे surround, आचा तो यहाँ भी this is a very positive card, यहाँ पे दिखा रहा है कि आपके around हमेशा happy energies surround कर रही हैं, बहुत ही vibrant energies हैं, positive people हैं, positive लोग हैं, जिनके साथ आप feel करके खुश करते हैं, मतब वो अपने life में भी happy हैं, वो आपको भी uplift करते हैं, आप भी उस को uplift करने में believe करते हैं, तो that is one thing, this is the kind of energies surround, आपके friends हो सकते हैं, आपके family friends हो सकते हैं, आपके school friends हो सकते हैं, आपके close friends हो सकते हैं, जो आपके surround करते हैं, क्या कोई ऐसी energy है, जिससे मुझे aware होना चाहिए, yes, ऐसी energy है, बट negative नहीं, अब देखें, यहाँ पे cards, कई बही क्या ह सकते हैं, लेकिन जब हम actual reading करेंगे, तो महाँ पे negative energies भी आ सकते हैं, कुछ इस तरह का भी आ सकते हैं, कि हाँ अगर आपके around negative energy है, तो आपको से aware होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर यह दिखा रहा है कि positive energy है, बहुत कोई divine energy आपके आसपास है, जिससे आप aware हो जाएंगे, वह divine energy आपको बहुत help कर दी है, और अगर आप aware होंगे, तो आप पूरी दरह से उसकी help और वो vibrations ले पाएंगे, जो वह आपको दे पारी है, क्या आपको aid करता है, आपको आपकी strength होती है, जो आपकी transparency है, जो आपके लोगों को deal करने का तरीका है, आप सब को एक समान मानते हैं, वो आपको aid करता है, लेकिन इसके साथ साथ आपकी strength आपको aid करती है, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी देख पारी होंगे, तो यहाँ यह दिखा रहा है, तो यहाँ यह दिखा रहा है, कि ऐसे लोग जो बहुत depression में हैं, उनसे आपको protected रहने की बहुत ज़रूत है, क्या उस तरह के आप, you can count on your own self, you can count on protecting yourself from the other's stress and depressing energies, बहुत ज़्यादा उनके drama में आप involved ना हुएं, और आप अपनी energies पे count on कर सकते हैं, आप angelic energies पे count on कर सकते हैं, do you need to ground yourself, yes, sometimes you need to ground yourself, because sometimes you come across with such kind of energies, जो आपकी root chakra का energy को कीचने का कोशिश करते हैं, तो आपकी जो strength है, आप grounded आप connected होएंगे और आप उनकी negative energy की vulnerable होगे, what should I do to protect myself, तो यहाँ पर ये card दिखा रहा है, you have the resources, आपके पास resources हैं, आप बहुत सक्षया में, आपको पता है कि आप healing कर सकते हैं, आप अपने आपको symbol से protect कर सकते हैं, आप spells कर सकते हैं, आपके पास methods हैं, बस आपको अपने methods की यूज करने की ज़रोता है, लव रखिए, दूसरों के प्रती भी, अपने प्रती भी, unconditional love रखिए, लेकिन बस उस लव का किसी को फाइदा ना उठाने दीजिए, बस ये धियान रखिए कि आपके प्यार का, आपके केर का, आपके emotions का कोई फाइदा नठाए, this is the only thing you can do to protect yourself, तो this was a protection spread, I hope आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा, मैं और spreads आगे के वीडियो में लेके आऊंगी, मुझे comment में बताएए आपको ये spread series कैसी लग रही है, लेकिर इसका फाइदा तभी है जब आप प्रॉपर तरीके से tarot सीखें, क्योंकि meaning से अगर आप tarot करेंगे तो reading security नहीं आएंगी, making your own spreads is also necessary, जो कि मैं courses में सिखाती हूं, और ये videos, short videos हैं, ताकि आप लोग spreads को और widely देख पाएं, आपको एक overview बन जाए कि tarot कैसा होता है, अगर आपका interest बन रहा है tarot सीखने के लिए तो आप courses join कर सकते हैं, thank you so much